गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप VN app के अंदर आप color grading कैसे कर सकते हो। और दोस्तों अगर आप ये जो वीडियो है इसको कंप्लीट देख लेते हो तो दोस्तों आपको कोई भी दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि किस तरह से वीडियोस को कलर ग्रेड किया जाता है, क्योंकि दोस्तों अगर आपने tutorial कंप्लीट देख लिया तो शुरू से लेकर एंड तक मैं आपको हर एक चीज़ बता दूंगा कि किस तरह से color grading किया जाता है। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए हम बढ़ते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन की तरफ। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो अभी मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे। दोस्तों यहाँ पे आप ये मत सोचना कि यहाँ पे मैं फोन में बताने वाला था, मैं कंप्यूटर में क्यों बता रहा हूँ। कंप्यूटर पे दोस्तों मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि दोस्तों आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ा स्क्रीन देखने को मिले। अगर दोस्तों यही स्क्रीन रिकॉर्डिंग अगर मैं मोबाइल पे करता तो आपको काफ़ी छोटी स्क्रीन देखने को मिलती, लेकिन दोस्तों इसमें हम वही सॉफ्टवेयर वही app को यूज़ करने वाले हैं जो अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ करते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने अपना जो VN app है उसको इंस्टॉल करके रखा है अपने कंप्यूटर के अंदर। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे हमें क्या करना होता है कि अगर आप यहाँ पे आप मेरी तरह कंप्यूटर में विंडोज़ में आप यूज़ करते हो VN app को, तो सबसे पहले आपको अपना जो ब्लू स्टैक्स है गाइस उसको आपको कर लेना होता है ओपन। और आज के इस वीडियो में आपको complete tutorial दूंगा शुरू से लेकर एंड तक। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फाइल मैनेजर के अंदर चले जाना है। उसके बाद इंपोर्ट फ्रॉम विंडोज़ के ऊपर क्लिक करके आपकी जहां कहीं भी वीडियो है जिसको आप एडिट करना चाहते हो उसको गाइस आपको यहाँ पे कर लेना होता है ओपन, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे पास एक ये वाली वीडियो पड़ी है, तो दोस्तों इसको मैं आपको एडिट करके बताऊंगा, मतलब आपको complete tutorial बताऊंगा। आपको इसके बाद कोई भी दूसरी वीडियो की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको दोस्तों यहाँ पे पूरी तरीके से शुरू से लेके एंड तक आपको color grading कैसे करते हैं VN app के अंदर वो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारी जो वीडियो फाइल है वो यहाँ पे इंपोर्ट हो रही है। तो सबसे पहले हम इसको इंपोर्ट कर लेते हैं। तो ये गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारे फाइल मैनेजर के अंदर दोस्तों ये जो है ये यहाँ पे आ चुका है। अब हमको क्या करना है, सिंपली गाइस अपना जो VN app है उसको आपको ओपन कर लेना है। तो आप लोग भी अपने मोबाइल फोन के ऊपर अपना जो VN app है गाइस उसको आप ओपन कर लेना। उसके बाद दोस्तों मोबाइल फोन के ऊपर आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से प्लस का बटन देखने को मिलेगा, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है और न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करके अपना जो भी आप वीडियो को यहाँ पे कलर ग्रेड करना चाहते हो, कलर करेक्शन करना चाहते हो, उसको गाइस सिंपली यहाँ पे कर लेना है ओपन, ठीक है। तो फटाफट से यहाँ पे मैं ओपन के ऊपर क्लिक करता हूँ और अपने वीडियो को ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस वीडियो को यहाँ पे VN app के अंदर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो आपको काफी सारे जो editing के टूल्स वगैरह जो है वो आपको देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ पे अपना जो बेसिक कट what लगाना होता है वो आप लगा लेना। इस वीडियो में मैं आपको स्पेसिफिकली color grading के बारे में बताता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो फिल्टर्स का बटन देखने को मिलता है, एफएक्स का बटन देखने को मिलता है और काफी सारे बटन देखने को मिलते हैं। दोस्तों अगर आप यहाँ पे फिल्टर वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे दोस्तों कुछ काफी सारे फिल्टर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि मुझे थोड़ा सा यूजफुल लगता है, उतना ज़्यादा यूजफुल नहीं लगता है। लेकिन दोस्तों अगर आप मैन्युअली आप इस color grading को एडिट करना चाहते हो तो दोस्तों फिल्टर के अंदर आने के बाद यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो एक एडजस्ट का बटन देखने को मिलता है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आपको दोस्तों काफ़ी सारी जो मैनुअल color grading के जो टूल्स है वो आपको देखने को मिल जाती है। उससे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा सीक्रेट बताना चाहता हूँ जो कि आप सभी लोग को ज़रूर से जान लेना चाहिए। वो ये है कि अगर दोस्तों आप किसी भी सॉफ्टवेयर में या फिर किसी भी app के अंदर एक बार अगर आपने यहाँ पे color grading को सीख लिया दोस्तों फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन से app को यूज़ कर रहे हो। अगर आपने एक बार उसको देख लिया ना तो दोस्तों आपको अपने आप पता चल जाएगा कि अच्छा ये टूल मेरे को पता है किस चीज़ के लिए यूज़ करता है। उसके बाद दोस्तों आपको कोई भी app मतलब कोई भी थमा दे, उसके बाद आप उसमें color grading कर पाओगे, चाहे वो पीसी का app हो चाहे वो मोबाइल का app हो, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको कलर ग्रेड करने के लिए आपको करना क्या है कि जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे हमारे वीडियो शो होगी और यहाँ पे दोस्तों आप एक्सपोजर कम यहाँ पे आप सेट कर सकते हो, आप कितना डार्क या फिर वाइट चाहते हो अपने वीडियो के अंदर। दोस्तों यहाँ पे मैं क्या करता हूँ ना, इसको इतना ही रहने देता हूँ क्योंकि उतना ठीक लग रहा है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आप कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा या घटा सकते हो। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बहुत बड़ी टिप देना चाहूँगा, वो ये है कि दोस्तों जब यहाँ पे आप कोई भी color grading वगैरह करते हो तो दोस्तों आपको इसके ऊपर ध्यान नहीं देना है, ठीक है। आपको इस परसेंटेज के ऊपर ध्यान नहीं देना कि कितना परसेंट मेरा हो रहा है। आपको दोस्तों सारा का सारा ध्यान लगाना है अपने वीडियो के ऊपर, आपको अपने वीडियो के ऊपर देखना है और यहाँ पे आप कुछ भी स्क्रॉल कर देना है, ठीक है। आपको दोस्तों सिर्फ ये करना है कि आपको ये देखना है कि आपकी जो वीडियो है वो अच्छी दिख रही है या फिर नहीं दिख रही है, ठीक है। कितने पे अच्छी दिख रही है उस पर आप छोड़ देना, फर्क नहीं पड़ता कि आपने इसको फुल कर दिया है या फिर नहीं, ठीक है। दोस्तों अगला जो पार्ट है वो है यहाँ पे ब्राइटनेस। ये भी सेम टू सेम दोस्तों एक्सपोजर की तरह ही होता है, मगर ये थोड़ा सा ब्राइट या फिर यहाँ पे डार्क कर देता है हमारे वीडियोस को। दोस्तों इसको भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। अब दोस्तों यहाँ से हमारा जो मेन खेल है वो शुरू होता है, जो कि है सैचुरेशन का। अब दोस्तों सैचुरेशन क्या करता है ना कि हमारे वीडियो के अंदर जितने भी कलर्स वगैरह होते हैं उन सभी को दोस्तों यहाँ पे और भी ज़्यादा कलर ऐड कर देता है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ। अगर दोस्तों आप कुछ इस तरह से लेके आओ, जैसे कि आप देख पा रहे हो जो मेरे स्किन का कलर है उसको और भी वो कलर ऐड कर रहा है, और यहाँ पे जो मेरे बैकग्राउंड का कलर है उसको भी वो कलर ऐड कर रहा है, ठीक है। दोस्तों इसको मैं उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, इसको मैं तभी यूज़ करता हूँ जब मेरे को जल्दी जल्दी में अपनी जो वीडियो है उसको एडिट करनी होती है। जब मैं मैन्युअली अपने कलर को यहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पाता हूँ तब दोस्तों मैं सिर्फ सैचुरेशन को बढ़ा के अपनी वीडियो को अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों अगला जो यहाँ पे बटन है वो है हमारे वाइब्रेंस का। अब वाइब्रेंस और सैचुरेशन में क्या अंतर है? अब दोस्तों सैचुरेशन क्या करता है ना कि आपके ओवरऑल जो वीडियो है उसके ऊपर इफेक्ट करता है, मगर आपका जो वाइब्रेंस है वो उसी चीज़ के ऊपर इफेक्ट करता है जहां जहां आपका जो यहाँ पे कलर है वो उतना ज़्यादा सैचुरेटेड नहीं है, उसी के ऊपर ये जो है ये इफेक्ट लेता है, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे हम बढ़ा घटा के देख पा रहे हैं कि ये पूरे के पूरे हमारे वीडियो पे इफेक्ट नहीं कर रहा है, ये सिर्फ उतने ही पार्ट को इफेक्ट कर रहा है जितना दोस्तों यहाँ पे कम सैचुरेटेड है, ठीक है। दोस्तों इसको भी आप यूज़ कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगता है मेरे को। और दोस्तों यहाँ पे आ जाता है हमारा टेम्परेचर। अगर दोस्तों आप यहाँ पे सनलाइट में शूट कर रहे हो तो दोस्तों आप यहाँ पे, मैं यहाँ पे प्रीफर करता हूँ कि आप यहाँ पे वार्म साइड पे ही रखना। अगर आप इंडोर वगैरह शूट कर रहे हो या फिर ब्लू टोन में शूट कर रहे हो तो दोस्तों यहाँ पे आप घटा देना, ठीक है, ताकि ये थोड़ा सा नेचुरल लुक दे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे अगला जो हमारा वो है वो है दोस्तों यहाँ पे विग्निटी का। अब ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये क्या करता है ना, आपका जो फ्रेम है वीडियो का उसके साइड साइड में ऐसे थोड़ा सा ब्लैक पार्ट कर देता है ताकि आपका जो मेन सब्जेक्ट है वो फोकस में रहे, ठीक है। दोस्तों कुछ इस तरह का ये वर्क करता है, मैं आपको दिखा दूँ। इसको अगर हम घटा देंगे तो ये व्हाइट कर देगा और इसको अगर हम इस तरफ ले आएंगे तो ये ब्लैक कर देता है, ठीक है। दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपने जो सब्जेक्ट है उसको आप फोकस में ला सकते हो।
ठीक है। तो यहाँ पे हम इतना ही रख लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मेरे को सबसे ज़्यादा जो इंटरेस्टिंग टूल लगता है और बेस्ट टूल लगता है वो ये है, ठीक है, एच एस एल। इसका मतलब होता है दोस्तों ह्यूज, सैचुरेशन और लूमिनेंस, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे लिखा भी हुआ है। दोस्तों इसकी मदद से दोस्तों आप काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि आप दोस्तों एक एक स्पेसिफिक कलर को आप चूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मान लो यहाँ पे हमारा जो ज़्यादातर कलर है वो ब्लू है, ठीक है, और मेरे को ब्लू पसंद नहीं आ रहा, मेरे को ब्लू को किसी और कलर में करना है, या फिर मान लो आपकी जो वीडियो है वो आपने आउटडोर शूट किया है जिसमें ग्रीन है, ठीक है, यानी कि ट्रीज वगैरह है, तो दोस्तों यहाँ पे आप ग्रीन सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। मतलब जिस कलर को आप चेंज करना चाहते हो उस कलर को आपको सेलेक्ट कर लेना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि हमने ब्लू और वायलेटिश टाइप का हमने यूज़ किया, तो दोस्तों मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। अब दोस्तों इन तीनों लाइंस के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अब दोस्तों ह्यू क्या करता है ना कि इसकी जो कलर है उसको ये चेंज कर देता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो ये मेरे जो कलर है उसको बैकग्राउंड कलर को ये चेंज कर रहा है, क्योंकि दोस्तों हमने ब्लू सेलेक्ट किया था और हमारा जो बैकग्राउंड था वो भी ब्लू कलर में था, तो दोस्तों ये ब्लू कलर जो है इसको चेंज कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको चेंज कर सकते हो कुछ इस तरह से, जो भी आपको पसंद आए। अब दोस्तों यहाँ पे हमारा जो सेकंड है, सेकंड वाला है वो जैसे कि आप देख पा रहे हो ये है सैचुरेशन। अब सैचुरेशन का मतलब क्या होता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये जो ब्लू है मैंने अभी अभी इस टाइप ये वाला कलर किया है, लेकिन दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा डार्क है, ठीक है दोस्तों। इसको मैं अगर कम करना चाहूँ तो सैचुरेशन का यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो सैचुरेशन को अगर आप कम कर दोगे तो उसकी जो लाइटनेस है वो कम हो जाएगी, अगर आप बढ़ा दोगे तो वो बहुत ही ज़्यादा ब्लू हो जाएगा। मतलब जिस भी कलर को आप सेलेक्ट करोगे उस कलर को आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट ले रहा था मेरे वीडियो के अंदर। अब दोस्तों यहाँ पे आ जाता है हमारा लाइटनेस। लाइटनेस काफ़ी ज़्यादा सिंपल चीज़ है, जो कि ये है कि अगर आप उस चीज़ को जिस सेलेक्ट जिस कलर को आपने सेलेक्ट किया उसको अगर आप आ, उसकी जो ब्राइटनेस है उसको बढ़ाना चाहते हो तो इसको आप बढ़ा सकते हो, वरना आप घटाना चाहते हो तो इसको आप कम भी कर सकते हो, ठीक है। ये दोस्तों सिर्फ आपको यही बताना चाहता हूँ कि आपको इन सेटिंग्स के ऊपर ध्यान कभी भी नहीं देना है, आपको अपने फुटेज के ऊपर ध्यान देना है कि आपका फुटेज कैसे दिख रहा है। अब दोस्तों जब आप editing करोगे ना तो मान लो आपने किसी आउटडोर वीडियो को शूट किया है जिसमें ग्रीन है, ठीक है, तो आप ग्रीन को बढ़ा सकते हो, इसकी जो सैचुरेशन है उसको बढ़ा के आप जो ट्रीज़ की जो कलर है उसको आप बढ़ा सकते हो। अगर आप ह्यू को चेंज करोगे तो जो ट्रीज़ की कलर है यानी कि जो, जो भी ग्रीन पार्ट है उसमें वो कलर चेंज हो जाएगा, येलो या फिर जिस भी तरफ आप उसको लेके जाओगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ है कि ये जो कलर है जैसे कि आप देख पा रहे हो रेड या फिर ऑरेंज, ये हमारे स्किन टोन को अफेक्ट करता है, क्योंकि जैसे कि आप देख पा रहे हो यही सेम कलर जो है ये हमारे स्किन टोन में भी है। तो यहाँ पे आप चाहो तो इसको डीसैचुरेट कर सकते हो, यानी कि कलर कम कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। तो इसको मैं अपने हिसाब से कर लेता हूँ, अपने फुटेज के हिसाब से। और दोस्तों ह्यू को आप चेंज करके इसकी जो कलर है उसको आप चेंज कर सकते हो। इसको भी हम थोड़ा सा अच्छा जो स्किन टोन है वो दे देते हैं, और यहाँ पे आप लाइटनेस को चेंज करके अपनी जो ब्राइटनेस है उसको बढ़ा या घटा सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों इतना करने के बाद दोस्तों अगला जो हमारे पास सेटिंग है वो है शार्पन का। अब शार्पन से क्या होता है कि आपका जो वीडियो है वो शार्प हो जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे मैंने काफ़ी ज़्यादा ही शार्प कर दिया। दोस्तों यहाँ पे अगर आपका जो फुटेज है वो ब्लरी ब्लरी दिख रहा है तो आप यहाँ से थोड़ा सा शार्प कर सकते हो ताकि आपका जो वीडियो है वो बढ़िया लगे। अब यहाँ पे ह्यू को दोस्तों उतना ज़्यादा मैं यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि ये क्या करता है ना कि आपके वीडियो के अंदर जितने भी कलर्स है वो सभी को चेंज कर देता है, सभी को इफेक्ट करता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कुछ इस तरह से ये सभी को इफेक्ट करता है। दोस्तों इसको ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। और यहाँ पे हम हाईलाइट में जाके जो भी ब्राइट पार्ट है उसको यहाँ पे हम कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरा जो शर्ट है वो यहाँ पे हाईलाइट और भी हो रहा है, ठीक है, मतलब यहाँ पे हाईलाइटनेस उसकी कम हो रही है। अब यहाँ पे शेडोज़ को भी आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो, जो भी दोस्तों यहाँ पे ब्लैक पार्ट है, जो भी डार्क है उसको आप यहाँ से ब्राइट वगैरह कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों कुछ इस तरह से जब आपकी editing हो जाएगी, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे आपको दो दो टिक मार्क का बटन देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आपको सिंपली टिक लगा देना है और आपका जो सारा का सारा सेटिंग है वो यहाँ पे गाइस अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ ना कि एक बार अपनी जो वीडियो है उसको मैं आपको यहाँ पे प्ले करके भी दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हो कुछ इस तरह से हमारी जो वीडियो हुई है। अगर आप इसको चाहो तो फिर से जाके फिर से उसको अपना जो कलर ग्रेड है उसको आप कर सकते हो। जब आपकी color grading complete हो जाएगी तब आपको सिंपली यहाँ पे ये जो आ, ये वाला एक्सपोर्ट का बटन दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और जो भी आप रेजोल्यूशन रखना चाहते हो, जितना भी आप एफपीएस रखना चाहते हो, जितना भी आप बिट रेट रखना चाहते हो उसको करके आप सिंपली यहाँ पे टिक लगा देना और आपकी जो वीडियो है गाइस वो यहाँ पे एक्सपोर्ट होना चालू हो जाएगी। अगर आप ये जानना चाहते हो कि किस तरह से मैंने यहाँ पे अपने जो vn app है उसको मैंने यहाँ पे अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल किया, विंडोज़ के अंदर इंस्टॉल किया, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको सिर्फ आईओएस के अंदर और मैक के अंदर आपको और एंड्रॉयड के अंदर देखने को मिलता है आपको vn app, आपको पीसी यहाँ पे विंडोज़ के अंदर अभी फिलहाल के लिए देखने को नहीं मिलता है। लेकिन आप ऑफिशियल ओरिजिनल वर्जन जो आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड होता है वही मैंने इंस्टॉल किया है। अब कैसे किया है अगर आप ये जानना चाहते हो तो मेरे चैनल पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो। सो गाइस I hope आप सभी लोग को आज के जो tutorial था ये आप सभी लोग को पसंद आया होगा। अगर आपको ये पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप ऐसे काफी सारे और भी ट्यूटोरियल्स देखना चाहते हो vn app और भी दूसरे ऐप्स के ऊपर तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।